Hello everyone and welcome back to our channel UNIV PREP HUB. ये वीडियो है GK/Gs का पार्ट 11। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं UNIV PREP HUB के मॉक टेस्ट प्रोग्राम के बारे में आपको बताना चाहूँगी। इसमें आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं हमें WhatsApp पे मैसेज करके या कॉल करके। नंबर है 8851474902। इसमें हम आपको प्रोवाइड करेंगे 5 मॉक टेस्ट और रजिस्ट्रेशन करने से पहले आपको मिलेगा एक डेमो मॉक भी। तो जल्दी कीजिए, आपके एग्ज़ाम्स आ रहे हैं। So let's start with the video. Question number 1 is which is the longest cable stayed bridge in India? India का सबसे ज़्यादा लंबाई वाला ब्रिज, केबल स्टेड ब्रिज कौन सा है? ये सवाल अभी रिसेंटली एग्ज़ाम में आया था, एम ए मास कॉम के एग्ज़ाम में आया था ये। और उसमें ये पूछा गया था कि PM Modi inaugurated longest cable stayed bridge, it is in which state? तो ये गुजरात स्टेट में है। और आपको एक लाइन और भी मिल गई कि पीएम मोदी ने इसे इनॉग्रेट किया था। इसके नाम है B Sudarshan Setu. Question number 2, joint military exercise Dharma Guardian is being organised between India and which country? India के साथ किसकी एक्सरसाइज होती है धर्म गार्जियन, जो कि एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है? ऑप्शंस हैं A Japan, B France, C Italy, D Australia. Correct answer is A Japan. Japan के साथ हमारी और भी एक्सरसाइज होती है, अगर आप वो रिकॉल कर सकते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जापान की कैपिटल है टोक्यो और करेंसी है येन। Moving on to the next question is when is national science day celebrated every year? ये क्वेश्चन भी आया था बट क्वेश्चन डिफरेंट था। What is the theme for national science day 2024, जो कि है इंडिजीनियस टेक्नोलॉजीज फॉर विकसित भारत। अब बात करते हैं कि नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है, तो वो हर साल 28 फरवरी को मनाया जाता है। Moving on to the next, in which state was the foundation stone of ISRO second spaceport laid? Indian Space Research Organisation का सेकेंड स्पेस पोर्ट की आ, क्या कहते हैं उसे, फाउंडेशन स्टोन को, sorry I am forgetting it in Hindi, तो वो कहाँ, कौन से स्टेट में रखा गया है? ऑप्शन हैं A Kerala, B Odisha, C Karnataka, D Tamil Nadu. Correct answer is D Tamil Nadu. Tamil Nadu के थूथुकुडी डिस्ट्रिक्ट में है और उसमें भी कुलसेकरपट्टनम में ये सेकेंड स्पेस पोर्ट रखा, क्या फाउंडेशन स्टोन रखा गया है। अब ये बताइए कि फर्स्ट स्पेस पोर्ट कौन सा है, कहाँ है और किस सन में वो बना था, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। Question number fifth, who has been nominated for the fiftieth Jnanpith award? Options हैं A Gulzar, B Jagat Guru Ram Bhadracharya, C Amitabh Chaudhary, D both A and B.
तो इसमें correct answer both A and B है, यानी कि ऑप्शन डी। गुलजार और जगत गुरु राम रामभद्राचार्य दोनों को ये अवार्ड से नवाजा जा रहा है। गुलजार को ये अवार्ड मिल रहा है उर्दू में और इन जगत गुरु रामभद्राचार्य जी को ये अवार्ड मिल रहा है संस्कृत में। गुलजार का असली नाम गुलजार नहीं है, असली नाम क्या है ये सवाल भी पूछा जा सकता है। तो अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, और अगर नहीं पता है तो गूगल पे जाकर सर्च कीजिए। Question number six, PM Vishwakarma Yojana has been launched by which ministry? Prime minister Vishwakarma Yojana जो कि विश्वकर्मा जयंती पर लॉन्च की गई थी, वो कौन सी मिनिस्ट्री यानी मंत्रालय द्वारा किया गया है? A ministry of agriculture, B ministry of rural development, C ministry of micro small and medium enterprises, D ministry of rural development and Panchayati Raj. Correct answer is C ministry of micro small and medium enterprises. और एक सवाल यहाँ पे ये भी बनता है कि ऐसी पीएम विश्वकर्मा योजना जम्मू एंड कश्मीर में या लॉन्च होने वाली पहली योजना भी है। एक ये भी करंट अफेयर है। अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जानना है तो आप उसके बारे में सर्च कर सकते हैं कि पीएम विश्वकर्मा योजना क्या है, कैसे लॉन्च हुई। बट उतना डिटेल में पढ़ने की अब ज़रूरत है नहीं, आपके पास टाइम उतना है नहीं, तो करंट अफेयर्स से ही काम चला लीजिए। Question number seven, what is India's rank in Henley Passport Index 2024? Henley Passport Index में इंडिया की क्या रैंक है इस बार 2024 में? करेक्ट आंसर है B eighty fifth. Eighty fifth rank है इंडिया की हेनली पासपोर्ट इंडेक्स में। और हम इंडिया के साथ, इंडिया कितनी कंट्रीज़ में वीज़ा फ्री एंट्री ले सकता है? I think it is something sixty something है, सिक्सटी सिक्सटी वन ऐसी कुछ है कि इंडिया सिक्सटी कंट्रीज़ में वीज़ा फ्री एंट्री ले सकता है। Question number eight, what where is the naval exercise Milan 2024 being organised? Naval exercise है, इंडियन नेवल एक्सरसाइज मिलान 2024 कहाँ हो रही है? Mumbai, Cuttack, Visakhapatnam, Chennai. Correct answer is C Visakhapatnam. Question number nine, which country has recently became the new member of the International Solar Alliance? International Solar Alliance का हेडक्वार्टर गुरुग्राम गुरुग्राम हरियाणा है। और कौन सी न्यू मेंबर है ये है, ऑप्शन देख लेते हैं पहले। A Malta, B Chile, C Albania, D Qatar. Correct answer is A Malta. अब माल्टा की कैपिटल और करेंसी कमेंट।
Question number 10, who has been appointed as the new Vigilance Commissioner in the Central Vigilance Commission? अब ये सेंट्रल विजिलेंस कमीशन होता क्या है? ये सीवीसी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है और यहाँ पर तीन मेंबर होते हैं। एक होता है सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, बाकी के दो होते हैं विजिलेंस कमिश्नर। तो उनमें से सेंट्रल विजिलेंस जो हैं, विजिलेंस कमिश्नर जो हैं वो अपॉइंट हुए हैं ए एस राजीव। जब आपको बताना है कि जो दूसरे विजिलेंस कमिश्नर हैं वो कौन है, अगर आपको पता है तो इट्स वेरी गुड, नहीं पता है तो एक बार चेक कर लीजिए, ये क्वेश्चन आ सकता है कि ऐसे पूछेंगे वो कि new vigilance commissioner is A S Rajeev और तो ऑलरेडी जो सेकंड अपॉइंटेड हैं वो कौन है, तो वो ऐसे पूछ सकते हैं क्वेश्चन। ठीक है, that was it for the video. Mock के लिए आप मुझे अभी WhatsApp पर कॉल कर सकते हैं। Thank you so much.